नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 17 दिसंबर शुक्रवार शाम सवा सात बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने शुक्रवार को नोखा में पटवारी को रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। पटवारी से चार हजार रुपए भी बरामद किए गए हैं, जिस पर ब्यूरो ने पहले ही रंग लगाया हुआ था। पटवारी से नोखा थाने में पूछताछ की जा रही है, साथ ही उसके घर व अन्य ठिकानों पर भी छापा मारा गया है। ब्यूरो के अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक के निर्देश पर यह कार्रवाई की गई है। दरअसल ब्यूरो को शिकायत मिली थी कि नोखा का पटवारी विकास मीणा हर काम के लिए रिश्वत मांग रहा है। राजस्थान में आज से हाड़ कपाने वाली सर्दी की शुरुआत हो गई है। उत्तर भारत से चली कोल्ड वेव ने समूचे मैदानी इलाकों में अपनी चपेट में ले लिया है। इसका असर शुक्रवार को राजस्थान के अधिकांश इलाकों में भी पड़ा। बीती रात से चल रही तेज शीतलहर के कारण तापमान में बड़ी गिरावट दर्ज की गई है। वहीं उत्तरी राजस्थान के कई जिले कोहरे से ढक रहे। पड़ोसी राज्य गुजरात तक आने जाने के लिए उदयपुर का कनेक्शन और सुगम व सस्ता होगा। उदयपुर से गुजरात के अंबावेली तक के लिए नया नेशनल हाईवे तैयार हो गया है। अब इस हाईवे पर मात्र तीन किलोमीटर का काम बाकी है और मार्च तक पूरा हो जाएगा। आदिवासी अंचल के झाड़ोल व फलासिया सीधे हाईवे से कनेक्ट हो जाएंगे और उनका गुजरात आने जाने के लिए समय बचेगा। सबसे ज्यादा फायदा उदयपुर, झाड़ोल, फलासिया क्षेत्र के लोगों को होगा। कांग्रेस कार्यकर्ताओं और नेताओं को पार्टी की रीति नीति, सिद्धांत और विचारधारा में दक्ष करने के लिए प्रदेश कांग्रेस की ओर से प्रदेश स्तरीय तीन दिवसीय प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किया जा रहा है। प्रशिक्षण शिविर में कांग्रेस कार्यकर्ताओं, नेताओं को वैचारिक तौर पर मजबूत किया जाएगा। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और प्रदेश प्रभारी अजय माकन तीन दिवसीय प्रशिक्षण शिविर का उद्घाटन करेंगे। तीन दिवसीय प्रशिक्षण शिविर 26 से 28 दिसंबर तक जयपुर के शिवदासपुरा के बाड़ा पदमपुरा में होगा। संसद में इन दिनों शीतकालीन सत्र चल रहा है। उत्तर भारत में कड़ाके की ठंड पड़ रही है, लेकिन तमाम मामलों के बीच संसद में सियासी पारा उफन रहा है। किसान आंदोलन से लेकर सांसदों के निलंबन तक कई ऐसे मामले हैं जिसकी वजह से छोटे-छोटे मुद्दों की ओर हमारा ध्यान नहीं जाता है। राजस्थान से बीजेपी नेता और राज्यसभा सांसद किरोड़ी लाल मीणा ने इसी सत्र में दो ऐसे मुद्दे उठाए जो अब तक सिर्फ बीजेपी बल्कि संघ के प्रमुख एजेंडों में से रहे हैं। तीन दिसंबर को सांसद किरोड़ी लाल मीणा ने संसद में भारत में समान नागरिक संहिता विधेयक 2020 पेश किया। नागौर जिले के मकराना से बीजेपी विधायक रूपाराम मुरावतिया भ्रष्टाचार को लेकर अपनी ही पार्टी के खिलाफ बयान देकर चर्चा में आ गए हैं। रूपाराम मुरावतिया ने कहा, आज भ्रष्टाचार से भरपूर कांग्रेस पार्टी है, लेकिन मैं यह खरी खरी कह रहा हूं कि हमारी भारतीय जनता पार्टी भी भ्रष्टाचार से अछूती नहीं है। हम दूसरों को दोष देते रहें। मैंने कहा कभी जो आपने किया वही हमने किया। जब भी मौका मिला खाने का खूब खाया खूब पिया, जब दोष देने का मौका आया तो एक दूसरे पर मंड दिया।
राजस्थान लोक सेवा आयोग का तिहत्तरवां स्थापना दिवस 22 दिसंबर को मनाया जाएगा। इसको लेकर रंग रोगन व तैयारियां शुरू कर दी गई है। भवन की दीवारों पर आकर्षक चित्र बनाए गए हैं। आयोग में बाहर से आने वाले अभ्यर्थियों को सुविधा के लिए भी विशेष इंतजाम किए गए हैं। आयोग के कार्यवाहक अध्यक्ष डॉक्टर शिव सिंह राठौड़ ने बताया कि 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को प्रथम नियुक्ति के साथ ही राजस्थान लोक सेवा आयोग अस्तित्व में आया था। स्थापना दिवस कार्यक्रम का प्रारंभ दोपहर 12 बजे दीप प्रज्वलन के साथ किया जाएगा। कार्यक्रम में आयोग के पूर्व अध्यक्ष, संसद व सेवानिवृत्त कर्मचारियों को भी आमंत्रित किया गया है। प्रदेश में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन की दस्तक के साथ ही अब तीसरी लहर का खतरा शुरू हो चुका है। दूसरी लहर की तरह यह लहर लोगों के लिए भयानक ना हो, इसको लेकर चिकित्सा विभाग की ओर से तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। दूसरी लहर में जहां लोगों को सांस लेने के लिए ऑक्सीजन कम पड़ गया था, उसी को लेकर जिला अस्पताल में 20 टन की क्षमता का लिक्विड फॉर्मेट में ऑक्सीजन प्लांट स्थापित किया जा रहा है। उसको लेकर तकनीकी टीम द्वारा इस टैंक को अस्पताल के परिसर में खड़ा कर दिया गया है। बैंकों के निजीकरण करने के फैसले के विरोध में गुरुवार से शुरू की गई बैंक कर्मचारियों की हड़ताल दूसरे दिन शुक्रवार को जारी रही। United forum of bank unions के बैनर तले जीसीए से वाहन रैली निकालकर विरोध जताया। कलेक्ट्रेट पहुंचकर वित्त मंत्री के नाम जिला कलेक्टर को ज्ञापन भी सौंपा। हड़ताल के कारण दो दिन में जिले में अनुमानित तौर पर 500 करोड़ रुपए का लेन देन प्रभावित हुआ है। करीब 250 बैंक शाखाओं के ताले नहीं खुले और करीब 2000 कार्मिक हड़ताल पर हैं। अलवर नगर परिषद का सभापति वार्ड छह के पार्षद मुकेश सारवान को बनाया गया है। सारवान के सभापति बनने की घोषणा शुक्रवार सुबह हुई और 10 बजे उन्होंने कार्यग्रहण कर लिया। सभापति मुकेश के पिता डालचंद खुद इसी नगर परिषद में सफाई कर्मी रह चुके हैं। अब उनके बेटे का सभापति का कार्य संभाला है। खास बात यह है कि मौजूदा बोर्ड में सभापति की मां बिमला सारवान भी पार्षद है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों।
SBT News की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।